Hello friends, welcome to Archana creation. देखिए, आज मैं आपके लिए एक sweater का पैटर्न लेके आई हूँ। ये डिज़ाइन जो है आप किसी भी sweater में डालिए, बच्चों में डालिए, बड़ों में डालिए, जेंट्स लेडीज़ सब में अच्छा लगता है। तो ये तो बेसिकली मैं एक बेबी का sweater बना रही हूँ, उसमें मैंने डाला हुआ है। तो ये पैटर्न कैसे डालना है आज का वीडियो में मैं यही बताने जा रही हूँ। और देखिए, सबसे मेन बेसिकली बात ये होती है कि जो आप बीच का डिस्टेंस है ये अपने इच्छा के अकॉर्डिंग रख सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये पैटर्न बनाना कैसे, कितने फल, मैं इस जो पैटर्न बनाऊंगी दो फलियों में बनाना बता रही हूँ, दो डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। तो चलिए इस पैटर्न को सबसे पहले बनाना स्टार्ट करते हैं। बाईस फंदों से इसको स्टार्ट करेंगे और बाईस फंदों पे इस पैटर्न को देखिए, इसमें मैं डालना बता रही हूँ, जो कि पैटर्न बताने में ज़्यादा फिर समय लगेगा, इसलिए मैं इसमें ये ऐसे पैटर्न इसको बता रही हूँ। तो देखिए बीच का जो ये जो गैप है, देखिए बीच का जो डिस्टेंस हम रखते हैं इसको अपने अकॉर्डिंग रखा जाएगा। इसमें मैंने चार चार फंदों से रखा है, इसको आप अपने हिसाब से कम और ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। मेन पैटर्न हमारा ये है जो हमारे पांच फंदों पे पड़ता है, तो बीच के फंदे आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग में ये चार फंदे बिने, एक दो तीन और ये चार, चार हमारे हो गए। अब यहाँ इन पांच फंदों पे हमें बीच का ये पैटर्न डालना है। तो ये पैटर्न डालने के लिए जो हमारी लेफ़्ट हैंड की सिलाई है, लेफ़्ट हैंड की सिलाई से दो फंदे हम ऐसे सामने से, मतलब पहले को छोड़ के दूसरे वाले में निडल डालेंगे और ऐसे निकालेंगे और पीछे से एक लूप लेंगे, तो हमारा एक फंदा यहाँ पे कम हो गया। ऊन अपनी साइड लाएंगे, इसको सीधा बिनेंगे और एक ही हमारी जाली पड़ गई, यानी कि एक हमारा कम हुआ और एक हमारा यहाँ बढ़ गया। फिर ऊन अपनी साइड लाएंगे। अब इस वाले फंदे को मैंने ऐसे सिलाई पे सीधा किया ऐसे, जिससे हमारा जो ये पोर्शन आता है सामने वाला ये ठीक से बन के आए, सफाई से क्लियर आए। तो फिर इन ऊन को आगे रखा है जिससे हमारी एक जाली बन रही है और इन दो फंदों का ये एक हो गया। तो ये हमारा बस सिंपल सा इतना ही पैटर्न है, ये हमारा पड़ गया। अब यहाँ से बीच के डिस्टेंस के फंदे हो जाएंगे, तो ये हमने चार रखे हैं, तो एक दो तीन चार। फिर यहाँ पे एक बार डिज़ाइन रिपीट हो रहा है, तो दो फंदों का एक किया, ऊन अपनी साइड लाए, एक फंदा सीधा बनाया, फिर ऊन अपनी साइड किया और इन दो फंदों को सामने से घुमाते हुए दो फंदों का ये हमने एक किया। और ये लास्ट के चार फंदे फिर इसमें मैंने डाले हुए हैं, जो मैंने पूरा उल्टा बिना। दो बार हमारा ये डिज़ाइन पड़ गया और दो बार हमारे ये साइड में उल्टे फंदे, साइड से स्टार्टिंग उल्टे फंदों की है। उल्टी रो में कोई चेंज नहीं है, उल्टी रो हमारी पूरी नॉर्मल जैसा हम उल्टा बिनते हैं तो ये उल्टा बिना जाएगा। पूरी उल्टी रो उल्टी कंप्लीट करने के बाद सीधी सिलाई पे फिर आ, कुछ नहीं होगा, ये सिर्फ एक बार डिज़ाइन पड़ता है और एक बार हमें नॉर्मल सीधा उल्टा जैसे हम बिनते हैं वैसा ही बिनना है। तो ये पूरी उल्टी रो नॉर्मल उल्टा जैसे बिनते हैं, इसको कंप्लीट ऐसे ही करेंगे। ये हमारे सारे फंदे उल्टे हो जाएंगे। और फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। ये देखिए उल्टी सिलाई कंप्लीट हो गई और अब सीधी सिलाई में आएंगे तो इसमें हमारा पैटर्न नहीं पड़ेगा। फिर हमारे जो हमारे उल्टे फंदे जो स्टार्टिंग पे हमने बिने थे चार, वो हमारे उल्टे हो जाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार, चार उल्टे हो गए। ऊन पीछे ले गए। अब इन जिन पांच फंदों पे मैंने डिज़ाइन डाला था जाली वाला, ये हमारे सीधे रहेंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ऊन अपनी साइड लाए, उल्टे फंदे जो बीच में चलने हैं उल्टे वो ऐसे ही रहेंगे। एक, दो, तीन और ये चार उल्टे हो गए। फिर ये सीधे वाले पांच सीधे हो जाएंगे। पांच सीधे और चार उल्टे से ही ऐसी बनाना है। उल्टी रो में कुछ नहीं होगा, फिर हमारी उल्टी रो पूरी उल्टी रहेगी। और जब सीधी साइड में आएंगे तो फिर से यही डिज़ाइन जो मैंने फर्स्ट रो पे बताया है एज it is start होगा। तो ये उल्टी रो कंप्लीट करने के बाद एक बार डिज़ाइन इसमें डालना और बताते हैं, जिससे पूरा ये क्लियर हो जाएगा। ये देखिए उल्टी सिलाई कंप्लीट हो गई। हम सीधी, अब देखिए यहाँ पे दो, एक सीधी उल्टी रो दिख रही है, दूसरी भी दिख रही है और यहाँ से हल्का सा डिज़ाइन हमारा पता चलने लगा। अब एक बार और मैं इसमें डाल के बताती हूँ जिससे एकदम डिज़ाइन क्लियर हो जाए। चार फंदे हमारे उल्टे हो गए। बहुत ही इजी डिज़ाइन है, हमारे बिगनर्स भी इसको बना सकते हैं। अब इन दो फंदों का सामने से ऐसे पीछे नहीं, सेकंड वाले फंदे में ऐसे नीडल को डालेंगे और पहले वाले फंदे दोनों फंद को एक साथ लेते हुए ऐसे निकालेंगे। ऐसे ऊन अपनी साइड किया, बीच वाले फंदे को ऐसे बनाया तो हमारा यहाँ पे जाली आ गया। फिर ऊन हमारा अपनी साइड रहेगा और इन दो इस फंदे को पलट सीधा कर लेंगे जिससे वो सही से आए और इन दो फंदों का एक किया, बीच के एक, दो, तीन और ये चार फंदे हमारे उल्टे हो गए। ऊन फिर पीछे ले गए। अब देखिए फिर वही पैटर्न रिपीट हो रहा है एज it is. दो को एक किया, ऊन अपनी साइड लाए, एक जाली बनाई, ऊन अपनी साइड लाए। अब इसको आप ऐसे भी बिन सकते हैं, जैसे इसमें डाला और ऐसे पीछे से सीधा कर लिया, लेकिन नॉर्मल ये टिपिकल होता है थोड़ा सा, तो इसको मैंने ऐसे ट्विस्ट करा दिया तो इसका जो ये चोटी वाला स्टाइल आता है ये सीधा आता है।
ऐसे इन दो फंदों का एक किया, ऊन अपनी साइड लाए और ये फिर फंदे उल्टे हो गए। इसी तरीके से उल्टी रो फिर हमारी उल्टी चलेगी, एज it is repeat होगा जैसा अभी मैंने स्टार्ट किया है। उल्टी रो उल्टी, सीधी रो पे वही उल्टे और सीधे बनेंगे, जो उल्टे हैं वो उल्टे रहेंगे, जिस पे पैटर्न पड़ा रहा वह सीधा बनेगा। और इसी तरीके से हमको इसको रिपीट करना है। और जब और जब ये बन के तैयार होता है तो देखिए ऐसे इसमें जाली जाली सा दिखने लगता है ऐसे, और ये ऐसे क्लियर एकदम दिखता है। ये देखिए ऐसे। अभी ये सिर्फ दो बार ही पड़ा हुआ है, उनका कलर इसमें मैंने थोड़ा डार्क लगाया हुआ है, इस वजह से थोड़ा दिखने में दिक्कत हो रही है, वरना बनने पे हमारा पूरा डिज़ाइन ये एज it is ही आता है। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसा लगा, मुझे उम्मीद है कि पसंद आया होगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। Thank you.